Sonemarg एक ऐसी अनोखी जगह है जहाँ पे सिर्फ तीन ही एलिमेंट्स हैं, नेचर, फौज और tourist, and in the order. Srinagar से सिर्फ 80 किलोमीटर्स दूर है, यानी कि आप सुबह निकलकर शाम तक घूम फिर कर वापस आ सकते हैं। और वैसे भी रहने का सोचेंगे तो रहेंगे कहाँ, यहाँ ज़ीरो परमानेंट सेटलमेंट्स हैं। 6 महीना तक Sonemarg पूरी तरह से बंद रहता है, यहाँ कोई नहीं रहता फौज के सिवा। Sonemarg में देखने के लिए ज़्यादा कुछ नहीं है और अपनी गाड़ी से तो आप कहीं भी कुछ नहीं देख सकते। एक ही मेजर पॉइंट है, वो है Thajiwas Glacier, जहाँ पर आप pony ride लेकर जा सकते हैं। हाँ, पर अगर आपको बर्फ़ देखने का चस्का है और खून में एड्रेनलिन उबाल मार रहा है तो एक चीज़ ज़रूर करना है जो यहाँ पे 99% आने वाले टूरिस्ट मिस कर देते हैं क्योंकि उन्हें जानकारी नहीं। Sonemarg से बहुत पास है दुनिया का most dangerous mountain pass Zojila. तो आते ही सबसे पहले हम शुरू करेंगे local sight seeing Thajiwas glacier जाकर, और फिर उसके बाद हम फटाफट निकलेंगे जोजिला के लिए और जोजिला घूम फिर कर वापस आ जाएंगे Srinagar. And everything in a day. तो Sonemarg पहुंचते ही ये खूबसूरत नज़ारा देखने को मिलता है, नीली नदी और उसके किनारे लोग कैंपिंग करते हैं। यहाँ पे बहुत कैंपिंग होती है और ये केचुआ के टेंट लगा के यहाँ पर कुछ बंदे फिशिंग भी कर रहे हैं। Thajiwas Glacier देखने की शुरुआत यहीं से हो जाती है। पोनी राइड्स वाले इधर ही आसपास घूमते रहते हैं और यहाँ से हमने सफ़र शुरू किया ग्लेशियर की ओर। pony ride का रास्ता इतना खूबसूरत है ना कि बिल्कुल मंत्रमुग्ध हो जाते हैं। तो मैं उस pony ride वाले लड़के से बात कर रही थी कि उसे कैसा लगता है हर दिन इतनी खूबसूरती देखकर। शॉकिंगली उसने बोला कि वो ऊब चुका है यहाँ की सुंदरता से और उसे ये जगह बिल्कुल पसंद नहीं है। वो कमाने के लिए सिर्फ समर्स में यहाँ आता है, बाकी पूरा टाइम वो दिल्ली में रहता है क्योंकि उसे दिल्ली पसंद है। वहाँ वो फुटपाथ में सोता है ठंड में बिना कंबल के, और उसे दिल्ली की ठंड बहुत पसंद है। ऑब्वियसली कश्मीर की जिसने फ्रीजिंग टेम्परेचर देखा है उसे दिल्ली की ठंड सुहावनी लगेगी। लेकिन इससे एक बात तो समझ में आई कि वीराना चाहे कितना भी खूबसूरत होना, लॉन्ग टर्म में पसंद नहीं आता। लॉन्ग टर्म में लोगों को अपने आसपास लोग चाहिए, चहल पहल चाहिए और रोज़ी रोटी चाहिए। आधे रास्ते में ही मेरा घोड़ा गिर गया और इतनी संभाल के उसने मुझे गिराया कि मुझे कोई खास चोट नहीं लगी, सिर्फ 2 उंगलियों में थोड़ा सा ट्विस्ट हो गया था। पर इसके बाद मैंने ग्लेशियर तक जाने से मना कर दिया क्योंकि घोड़ा बीमार लग रहा था। तब फिर pony ride वाले ने मुझे एक ऐसा सीक्रेट हिडन स्पॉट दिखाया जिसको देखकर तो बहुत ही मज़ा आया। ये इतना खूबसूरत फिल्मी रोमांटिक सी जगह थी। बाद में पता चला कि यहाँ पर मंदाकिनी का हट बना हुआ था। इस प्लेस को मंदाकिनी हट के नाम से जानते हैं। हालांकि इंटरनेट पे इसके बारे में कोई ज़्यादा जानकारी नहीं है, बट यहाँ पर राम तेरी गंगा मैली की भी शूटिंग हुई थी। तो वो शूटिंग वाले सारे पॉइंट्स यहाँ पर आज भी उसके रेमिनेंट्स बचे हुए हैं, जो स्ट्रक्चर बनाया गया था। इस मूवी की शूटिंग यूँ तो हर्षिल उत्तराखंड में हुई थी, लेकिन राज कपूर ने इस लोकेशन को बहुत ही सीक्रेट रखा हुआ था क्योंकि वो दौर था जब हर प्रोड्यूसर Kashmir में ही अपनी फिल्में शूट करना चाहता था। मे बी इसी वजह से ये जो स्ट्रक्चर्स आप देख रहे हैं, ये जो झोपड़ियाँ उस समय दिखाई गई थी हीरोइन की, मंदाकिनी की, उसके बेस है। यहाँ की खूबसूरती देखने के बाद मुझे थाजीवास ग्लेशियर नहीं जाने का कोई मलाल नहीं। अब यहाँ से बिल्कुल समय नहीं गंवाते हुए हम फटाफट निकले Zojila पास के लिए। रास्ते बहुत ही खूबसूरत हैं, सड़क की कंडीशन खुद देख लीजिए, बिल्कुल बटर की तरह चिकनी सड़क है और बहुत दूर तक ये सड़क ऐसी ही है जब तक हम जोजिला के बिल्कुल पास नहीं चले जाते हैं। और दोनों तरफ बहुत खूबसूरत नज़ारे आते हैं। शुरू में पहाड़ हरे दिखते हैं, फिर बर्फीले पहाड़ शुरू हो जाते हैं। Sonemarg से 15 किलोमीटर दूर आने के बाद ये देखिए फौजी भाई मिल गए। तो जहाँ फौज शुरू होती है वहीं पर जोजिला का एंट्रेंस है। इस समय यहाँ पर इस साइड पर बर्फ़ पूरी तरह से ढकी हुई है पहाड़ को और रास्तों में बहुत फिसलन है। यहाँ हमें आगे संभल के जाने के लिए चेतावनी दी जाती है क्योंकि आगे का रास्ता बहुत ही संकीर्ण है और बहुत ज़्यादा फिसलन भरा है। पिघलते हुए बर्फ़ और कीचड़ इतना फिसलन भरा रास्ता बना देते हैं, इस पर ज़्यादातर गाड़ियां फंस जा रही थीं। जो हल्की और छोटी गाड़ियां थीं वो निकल जा रही थीं, लेकिन जो भारी गाड़ियां थीं वो फंस जा रही थीं।
श्रीनगर से Zojila क्रॉस करने के डेज़ अलग होते हैं और फिर उस तरफ से इधर आने के, श्रीनगर आने के डेज़ अलग होते हैं, इसीलिए हम पूरी तरह से Zojila क्रॉस नहीं कर सकते हैं। ज़ीरो पॉइंट तक आना हर टूरिस्ट को अलाउड है, तो हम सिर्फ ज़ीरो पॉइंट तक जाएंगे, वहाँ पर मैगी खाएंगे और फिर वहाँ से हम वापसी का सफ़र शुरू करेंगे। तो हम पहुँच गए अपने फाइनल डेस्टिनेशन ज़ीरो पॉइंट पर। यहाँ पर एक ही स्टॉल है मैगी का और एक मेकशिफ्ट टॉयलेट है टूरिस्ट के लिए, और यहाँ पे स्लेजेस और आई स्कूटर राइड है। तो यहाँ पे जो भी टूरिस्ट आते हैं वो इन राइड्स के मज़े लेते हैं और यहाँ से वापस चले जाते हैं। हमें वापस श्रीनगर पहुँचने की बहुत जल्दी थी, तो इसलिए हमने कुछ भी यहाँ पे राइड्स नहीं ट्राई किया, मैगी खाया और वापसी की ओर निकल पड़े। और शाम होते होते हम पहुंच गए श्रीनगर। शाम की चाय हमने डल झील के किनारे पी। और वीडियो आपको कैसी लगी, अगर अच्छी लगी हो जेन्युइनली तो लाइक और सब्सक्राइब करना ना भूलें।